जय माँ। एक बार बहुत ही उत्साह से बीस कन्नड़ भाषी लोगों ने रथिंद्र से कहा, आज श्री माता जी हमारे साथ कन्नड़ में बातचीत कर रही थी। रथिंद्र अच्छी तरह से जानते थे कि थोड़ी संस्कृत के अलावा श्री माता जी भारत की कोई भाषा कभी सीखे ही नहीं है, क्योंकि उनको और भाषा सीखने का समय ही नहीं मिला। रथिंद्र ये सब लोगों की बात मानने के लिए तैयार नहीं था। लेकिन श्री माताजी कन्नड़ वाक्य बोले, ऐसा कहने वाले बहुत लोग थे और कई कई लोगों ने तो वो वाक्य बोल के भी बता दिया। रथिंद्र को जब चांस मिला तो श्री माताजी से पूछने लगा, माताजी क्या आप कन्नड़ भाषा में बोले थे? श्री माताजी ने सुंदर जवाब दिया, आप दोनों सच हो। ये सच है कि मैं कन्नड़ से परिचित नहीं हूँ, नहीं बोल सकती हूँ, लेकिन वो भी सच है कि मैंने जो कहा वो उन्होंने कन्नड़ में सुना है। चेतना का एक स्तर वो है जो स्तर में भाषाएँ अलग-अलग नहीं होती। जब मैं एक स्तर से बातचीत करती हूँ तब सुनने वाले अपने अपनी मातृभाषा में सुनते हैं। ये लोग कानड़ी थे, इसलिए मेरा सेंटेंस कन्नड़ में सुना। जो वहाँ चाइनीज़ या जापानीज़ होते तो उन लोगों ने अपनी अपनी मातृभाषा चाइनीज़ या जापानीज़ में सुना होगा। रथिंद्र, ये चेतना का स्तर है। तुम श्रवण, लेखन, ध्यान सतत चालू रखो। आपको कैसे जान होगी कि प्रेरणा तुम, तुम्हारी राह देख रही है। श्री माता जी ने कोई प्रश्न पूछ रहा था। श्री माँ, हमें अन्य लोगों के साथ कैसा बर्ताव करना चाहिए? श्री माँ ने बहुत अच्छा सा उत्तर दिया, आपके बर्ताव पर, आपके बिहेवियर पर चैत्य पुरुष का राज्य होना चाहिए और औसतन चैत्य पुरुष बहुत ही आत्मस्थ रहते हैं। जय माँ।